अगली खबर में बात करते हैं सतना की, जहां मझगवां कस्बे में स्थित एक गड्ढे में युवक का शव तैरता मिलने से सनसनी फैल गई। आशंका जताई जा रही है कि शव को हत्या के बाद पानी में फेंका गया। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजकर तफ्तीश कर शुरू कर दी। जानकारी के अनुसार मझगवां थाना क्षेत्र के क्रांति नगर स्थित एक गड्ढे में सोमवार की सुबह एक युवक का शव तैरता पाया जाने से क्षेत्र में सनसनी फैल गई। शव दिखाई पड़ने की सूचना मझगवां थाना पुलिस को दी गई, जिसके बाद गोताखोरों की मदद से शव को पानी से बाहर निकाला जा सका। मृतक की शिनाख्त लवकुश यादव, पिता राधे श्याम यादव, उम्र 30 वर्ष, निवासी मझगवां के रूप में हुई है। मृतक अविवाहित था और उसका एक हाथ कटा हुआ था। लवकुश फिलहाल तो नहीं कुछ करता था, लेकिन कुछ समय पहले तक किसी फैक्ट्री में काम करता था, जहां एक हादसे में उसका एक हाथ कट गया था। फैक्ट्री से ही उसे एक माह कुछ रुपए मिलते ही, जिससे उसका गुजारा चलता था। रविवार की शाम लवकुश को क्रांति नगर में ही रहने वाले लल्ली यादव के साथ देखा गया था, जिसके बाद दोनों ने साथ बैठकर शराब पी थी, लेकिन उसके बाद लवकुश घर लौटकर नहीं आया। परिजनों का कहना है कि रात में लल्ली नशे की हालत में घर आया था। उसने बताया था कि लवकुश को उसने मारकर पानी में फेंक दिया है। रात में तलाश की गई, लेकिन लवकुश का पता नहीं चला। सुबह गड्ढे में जमा पानी में लाश तैरती पाई गई। परिजनों का आरोप है कि लल्ली ने ही लवकुश की हत्या कर शव को पानी में फेंक दिया। उधर मझगांवा थाना पुलिस ने शव को बाहर निकलवाकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। थाना प्रभारी का कहना है कि जांच शुरू कर दी गई है। परिजनों के आरोपी को भी ध्यान में रखकर जांच के बिंदु तय किए गए हैं। पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद मौत की असली वजह सामने आएगी।